दूसरा थिमुति उस चार वचन अठारा हम आपके लिए पढ़ेंगे अब ध्यान पूरवाग देखे कि वचन क्या कहता है ध्यान देना है सबको अपने पास डायरी रखना है पवित्र शास्त्र डायरी और पेन जो पढ़ सकते लिख सकते हैं आप जब वचन को अपने डायरी में लिखते हैं अपनी उंगलियों से आप प्रभू को अपनी जिंदगी में आने की अनुमती देते हैं या परमेश्वर को अपने जीवन में शक्तिशाली बनाते हैं आमेन दूसरा थी मुझे उस चार वचन अठारा हमारे साथ आप लोग पढ़िएगा वहाँ ऐसा लिखा है हमारे साथ सब लोग पढ़ लीजिए प्रभू मुझे बोलना है बोलना है बोलिए प्रभू मुझे हर एक बुरे काम से छुड़ाएगा और अपने स्वरगी राज्य में उधार करके पहुँचाएगा उसी की महिमा युगान युग होते रहे अब जितने लोग लिख सकते अपने डायरी में आप इस वचन को लिख लो जितने लोग नहीं लिख सकते उसे अपने मन में लिखना है फिर से बोलिये प्रभू मुझे हर एक बुरे काम से छुड़ाएगा और अपने स्वरगी राज में सुरश्यत पहुचाएगा आमेन तो हमें कौन से राज में प्रभू ले जाना चाहते हैं स्वरगी राज अब आपको ये पता चल गया कि अभी में जिस राज में हूँ यह संसार का राज है यहां संसार का बल दिखाई देता है लेकिन हमारे आपके लिए एक बड़ी खुश ख़वरी ये है कि हमारे लिए एक स्वरग राज है आप समझ रहे हैं पर स्वरग के राज की जो तैयारी है वो इसी संसार के दुनिया में प्रभू हमें करने के लिए कहा है क्योंकि यह तैयारी की जगह है अभी तक हमें ये मालूम नहीं था लेकिन पवित्र शासर कहता है कि वो हमें छुडाएगा इस संसार से इस संसार की गंदगी से छुडा कर हमें स्वरगी राज्य में ले जाएगा आमेन मतलब समझ येगा इसका मतलब है कि जिस राज्य में अभी हम है ये एक संसारिक राज्य है एक संसार की दुनिया में है यहाँ इनसान शरीर में खत्म होगा मिट्टी में मिलेगा लेकिन जब शरीर से कुछ निकलेगा अभी एक बेटे के शरीर से तो बहुत बुरा चीज निकला और वो फिर से मनिश के रूप में आ गया लेकिन हमारे आपके अंदर एक मनिशत्व है एक व्यक्ति है उसे हम आत्मिक व्यक्ति कहते है और उसका भोजन आत्मिक है अब हम उस आत्मिक व्यक्ति को तयार कर रहे हैं स्वर्गी राज्य के लिए आमेन क्योंकि वाइबल कहती है कि जब प्रभु येशु मसी का आगमन होगा दोबारा अग्मन येशु मसी बादलों पे आएगा तो वो अपने साथ किसे उठाएगा उस विक्ति को उठाएगा जिसने आत्मिक रिद से चाल चलना सिखा है जिसने अपने जीवन को आत्मिक्ता में परिपून किया है जो दोस भावना से जिया कटू भावना से जिया और कुटिलता की भावना लेकर इस जगत में रहा वो कभी भी उस आत्मिक मनिश्य के स्वाभाव में बन नहीं सकता और इसलिए आज यहाँ पर प्रभू हमें कहता है कि मुझे प्रभू हर एक बुरे काम से छुड़ाएगा एक बाद ठीक ठीक तुम पढ़ लो भई आप लोग पढ़ लीजिये क्या लिखा है क्योंकि यही वच्चन आपको छुड़ाएगा सिधा सिधा लिखा है कि प्रभू मुझे हर एक बुरे काम से क्या करेगा इसका मतलब बुरा काम हमें स्वर्गी राज्य में जाने नहीं देता है बुरी परिस्थितियां हमें स्वर्गी राज्य में औरोधक हैं रुकावट हैं और इसलिए प्रभू आज अपने प्री बेटे बेटियों से कह रहा है कि पापो से मन्फिर आओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आ गया है आमेन कहिए आप स्वर्ग का राज्य कहां आ गया है भाईया एक दूसरे से बोलिए निकट आ गया है निकट आया की नहीं आया अभी ये दोनों जवान को प्रभू ने चंगा कर दिया ये दोनो जवान को कोई जुखाम बुखार की बिमारी नहीं थी इनको एक ऐसी समस्या थी जो सायद ये कभी छूट पाते लेकिन इनको किसने छुड़ाया बोलके बताईए ये दोनो जवान को किसने छुड़ाया तो परमेश्वर का राज्य उनमें आ गया है जब तक परमेश्वर का राज्य उस विक्ति में जाएगा नहीं वो आजाद ही नहीं हो सकता और येश्व मसी ने कहा कि जहां पर मेरे नाम से दुष्टात्माय निकाली जाती हैं बीमार चंगे किया जाते हैं मेरा राज्य वहीं पर है आप सोच चलो प्रभू कह रहा है कि मैं तुझे बुरे काम से छुडाने आया हूं कोई गलत किया है वो हमें बुरे काम से छुडाने के लिए वो येश्व मसी गलत काम कर रहा है और हमें कौन से राज्जी के लिए stand कर रहा है, खड़ा कर रहा है, कौन से राज्जी में ले जाने के लिए, पड़ोसी को हाथ पकड़ो, स्वर्गी राज्जी में जाना है, आमेन, अब कोई ये कहे कि हमें कभी मरना ही नहीं है, तो वो तो उसका एक पागलपन है, क्योंकि प्रभू ने मृत्यू का स्वाद चखा, क्यों चखा, प्रभू चाहता तो मरता नहीं, लेकिन वो क्यों मरा, क्योंकि वो धर्दी पे आकर ये देखना चाहता था, कि मनश्कू पर क्या-क्या दुख आते हैं, बिचारा बिमारी में होता है, गरीबी में चला जाता है, कोई धन्वान आदमी गरीब को सताता है, दुख सहता है, वो सारी चीजे का अनुभाव किस ने लिया, ये शू पिता ने, और ये भी अनुभो लिया, कि मैं भी मौत में जाऊंगा, मौत का स्वाद क्या किया, जैसे हम लोग खाना खाके स्वाद चख लेते, ये इसमें नमक जादा है या कम है, वैसा प्रभू कहता है, मैंने मृत्यू का स्वाद चखा, चखने के बाद, उस मृत्यू को हरा कर, उस बिमारी को हरा कर, तीसरे दिन फिर से हमारे आपके लिए जी उठा, अंधियारा कभी जोती को हरा सकता है, वो ऐसी ही समझ लो, येशु मसी युहना आट के बारा में लिखा कि, मैं जगत की, जो कोई मेरे पीछे हो लेगा, जो कोई मेरे पीछे हो लेगा, वो अंधियारे में नहीं चलेगा, ये दोनों जवान बेटे अभी जो गवाही दिया, ये किस के पीछे हो लिए, अब बताओ ये जोती में है की अंधियारे में है, जोती में आ गए, मौत से छूट गए की नहीं छूट गए, वैसे आज, बहुत औरे के जीवन में, बहुत सारे भाई वेनों के जीवन में, परमेश और काम करने जा रहा है, शुमसी के नामने, आमेन, हालेलुया, बस एक चीज़ देखना है, वो लिख दिया कि मैं तुझे बुराई से छुड़ाने आया हूँ, बुरे काम से, वो हमें बुरे काम से छुड़ाएगा, कन्फम, ये नहीं लिखा, कन्फम कर रहा है, छुड़ाएगा, देर नहीं है, पर आपकी भक्ती का आकार कैसा है, आपने अपना स्प्रिच्वल लाइफ, अपना आत्मिक जीवन, देखो जब हम मसी के सामने आते हैं, तब हमें ये भाशा पता चलती है, कि हम एक आत्मिक विखती हैं, नहीं तो हम तो जानवरों कितरा रहते थे, इदर नसा करते, उदर गाली देते, उदर बे विचार करते, उदर किसी को मारते, रोड पे खड़ा जानवर बगर गाल आपको मार दिया, बगर पूछे, ऐसे ही तू मनश की नियत हो गई, ये पाप का अस्तित्व है उसके अंदर, किसका? पाप का, और प्रभू कह रहा है कि मैं तुझे बुरे काम से छुड़ा सकता हूँ, वो हमें बुरे काम से छुड़ाएगा, और सुर्ग के राज्य में ले जाएगा. चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि जब भी लाई प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें.